Hello everyone, welcome to OnlySuccess. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण संज्ञा हम देखेंगे और MCQs भी इसके फिर हम कुछ देखने वाले हैं। तो संज्ञा क्या होती है? जिस शब्द के द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम का बोध हो उसे संज्ञा कहते हैं। जैसे कि आयुष या मेरा नाम है शिवानी, नेहा, गाजियाबाद, पुस्तक, बुढ़ापा, ईमानदारी, गर्मी इत्यादि। तो किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को हम लोग संज्ञा कहते हैं। जो इसकी बिल्कुल सिंपलेस्ट डेफिनेशन है संज्ञा की, वो ये है किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे कि दिल्ली हो गया है ना, आपका नाम, मेरा नाम, है ना, ये सब होते हैं संज्ञा। और इंग्लिश में हम लोग इसे कहते हैं नाउन। अब संज्ञा के प्रकार भी होते हैं, जैसे कि व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा या फिर भाववाचक संज्ञा। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का पता चले वे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे जवाहरलाल नेहरू, अमिताभ बच्चन, नरेंद्र मोदी, बाइबल, कुरान, रामायण, महाभारत, दिल्ली, पंजाब। ये क्या हैं? ये व्यक्ति विशेष के बारे में बता रहे हैं, वस्तु और स्थान की ओर अंकेत कर रहे हैं, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो व्यक्तिवाचक जैसे कि कोई भी ह्यूमन के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं, किसी प्लेस के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं, तो वो क्या हो जाएंगे? वो हो जाएंगे हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे कि जो नाम होता है, किसी जगह का नाम होता है, वो होते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आते हैं जातिवाचक संज्ञा। तो जो शब्द किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का बोध कराएं उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि चिड़िया। अब बर्ड्स जो हैं वो कई सारे टाइप्स की हो सकती हैं, बट हमने उसको एक ही क्लास में, अगर हमें कोई चिड़िया दिखेगी हमें उसका नाम नहीं पता, कुछ भी नहीं पता, हम बोल देंगे चिड़िया है, है ना। जैसे कि पुस्तक या फिर बुक है हमारी होती हैं, बहुत सारी होती हैं, अलग अलग टाइप्स की होती है, कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, अलग अलग, बट एक उनकी कॉमन क्लास है। जातिवाचक इसको हम लोग कहते हैं कि एक क्लास में, एक ग्रुप में हम लोग जब डिवाइड कर देते हैं तो वो जातिवाचक संज्ञा होती है। जैसे कि पहाड़, पहाड़ बहुत सारे होते हैं, माउंट एवरेस्ट भी एक पहाड़ है, है ना। तो इस तरीके से अलग अलग यूरल्स जो कि यूरोप में हैं वो भी एक पहाड़ है। तो अलग अलग पहाड़ अलग अलग जगह हो सकते हैं, बट हमें पता है कि एक जो ऊंची सी चीज़ है ये पहाड़ है, तो ये जातिवाचक संज्ञा हो गई। अध्यापक, अध्यापक भी अलग अलग सब्जेक्ट्स के हो सकते हैं, फूल भी कई सारे हो सकते हैं। तो हमने एक पूरी क्लास बताती है कि सब्जियां, अब सब्जियां तो बहुत सारी होती हैं, तो वो जातिवाचक संज्ञा हो गई। जैसे कि शेर, अलग अलग टाइप के शेर होते हैं, चीता, हाथी, तोता, अलग अलग तोते होते हैं, है ना। तो ये जातिवाचक संज्ञा। भाववाचक क्या होती है? वे संज्ञा शब्द जिनसे प्राणी या वस्तु के गुण, दोष, अवस्था, दशा आदि का ज्ञान होता है, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे कि मिठास, बुढ़ापा, थकान, गरीबी, हंसी, मतलब एक आपका इमोशन यहाँ पर दिख रहा है कि अभी मैं खुश हूँ, मैं हंस रहा हूँ, ये इंसान बहुत ही ज़्यादा ब्रेव है, बहुत साहसी है। तो ये क्या होते हैं? भाव बताते हैं, कोई गुण बताते हैं, भाव फीलिंग बता रहे हैं, कोई किसकी स्पेशलिटी बता रहे हैं, अवस्था की कोई भी क्या कर रहा है तथा क्रिया के व्यापार का बोध करा रहे हैं, इसलिए ये भाववाचक संज्ञाएं हैं। तो कोई मतलब एक कुछ ना कुछ दिखा रहे हैं कि भाई क्या चल रहा है।
अब जैसे हैं भाववाचक संज्ञाएं सामान्यतः महसूस की जाती हैं और जिन्हें गिना ना जा सके ऐसी होती हैं, जिनका हम लोग एक वचन में हमेशा प्रयोग करते हैं। जैसे कि मुझे अच्छा लग रहा है, ऐसी एक फीलिंग है, तो जो फीलिंग को दर्शाते हैं ना, जो फीलिंग को हम लोगों को बताते हैं वो होती है भाववाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा जो है वो उनको हम लोग काउंट कर सकते हैं, जैसे कि डॉग्स, कुत्ते हैं, तो उनको हम लोग काउंट कर सकते हैं, तो जिस चीज़ को काउंट किया जा सकता है वो भाववाचक जातिवाचक संज्ञा है। जिसको हम लोग काउंट नहीं कर सकते वो सिर्फ फीलिंग होती है एक, तो वो भाववाचक संज्ञा हो गई। जैसे कि जातिवाचक संज्ञाएं गणनीय होती है। कभी-कभी व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रयोग जातिवाचक संज्ञा के रूप में किया जा सकता है। जैसे हमारे देश में रावणों की कमी नहीं है। रावण का मतलब एक, एक सिंबलाइजेशन है कि भाई एक बहुत ही बुरा इंसान जिसने कोई गलत काम किया हो उसको हम कहते हैं रावण है। इस तरीके से हिंदी भाषा में अंग्रेजी के प्रभाव में संज्ञा के दो और भेद स्वीकृत कर लिए गए हैं, जैसे कि द्रव्यवाचक या फिर समूहवाचक। तो द्रव्य यानी कि कोई लिक्विड जैसे, या फिर जैसे सोना, चांदी, लोहा, दूध, आटा, चीनी, ये होते हैं द्रव्य द्रव्यवाचक संज्ञा। समूह जैसे कि परिवार, सेना, दल, तो एक पूरे ग्रुप की अगर हम बात करें तो वो ग्रुप की जब बात होती है तो समूहवाचक, ये मतलब सब टाइप्स हैं बेसिकली। तो इसके जो तीन ही टाइप्स हम लोग ने माने हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। संज्ञा के बेसिकली मेनली तो तीन प्रकार होते हैं और ये द्रव्यवाचक और समूहवाचक हम लोगों ने इंग्लिश ग्रामर के इन्फ्लुएंस से अब इसमें ले लिए हैं। अब भाववाचक संज्ञाओं का कैसे निर्माण किया जाता है, जैसे कि वीर से वीरता, है ना, मित्र से मित्रता, पशु से पशुता, मधुर से मधुरता, कायर से कायरता। इस तरीके से एग्जाम में आते हैं क्वेश्चंस छोटी क्लासेस में ज़्यादातर स्पेशली कि भाववाचक संज्ञाओं का हमें निर्माण करना है। तो इस तरीके से होता है शत्रु से शत्रुता, बूढ़ा से बुढ़ापा, साधु से साधुता, लड़का से लड़कपन। तो ये हो गए जातिवाचक संज्ञा से। विश्लेषण, विश्लेषण विशेषण होता है किसी की चीज़ की स्पेशलिटी जब बताई जाती है, जैसे कि वो मधुर है, मीठा है, कठोर है, या प्यास से प्यास, नम्र से नम्रता, कुशल से कुशलता, इस तरीके से विशेषण से हम लोग संज्ञाएं बना सकते हैं। फिर कुछ MCQs, बहुविकल्पीय प्रश्न, अब कुछ MCQs भी हम इसके देख लेते हैं। ये हम लोगों ने ना संज्ञा का बिल्कुल बेसिक देखा है, अभी आगे आने वाले वीडियोस में हम और भी और धीरे-धीरे आगे हायर की तरफ बढ़ते जाएंगे। अभी बिल्कुल संज्ञा का बेसिक देखा है कि संज्ञा क्या होती है और संज्ञा के तीन प्रकार क्या-क्या होते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि संज्ञा किसे कहते हैं। तो इसका जो आंसर है क्या हो जाएगा, विशेषता बताने वाले शब्दों को या फिर किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। तो क्वेश्चन फर्स्ट का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेकंड, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है संज्ञा के भेद कितने हैं। तो हम लोगों ने अभी देखा ना कि संज्ञा के कितने भेद हैं, तो संज्ञा के पांच भेद हैं। वैसे तो बेसिकली तीन हैं, फिर हम लोगों ने वो द्रव्यवाचक और समूहवाचक, ये हम लोगों ने दो और ऐड कर दिए हैं, तो अब हमारे पांच हो गए हैं।
नेक्स्ट है, जो शब्द किसी जाति का बोध कराए, जाति का बोध कराए तो हमें पता है वो एक जातिवाद जातिवाचक संज्ञा हो जाती है। सेकेंड ऑप्शन व्यक्तिवाचक संज्ञाएं बोध कराती हैं। व्यक्तिवाचक जो संज्ञाएं हैं वो किसका बोध कराती हैं? किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या फिर वस्तु का, किसी एक पर्टिकुलर चीज़ का, जैसे कि शिवानी, जैसे कि दिल्ली, जैसे कि अमेरिका, तो एक एक पर्टिकुलर चीज़ का वो हमें बात बता रही हैं। तो इस तरीके की संज्ञा होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा। फोर का जो है थर्ड ऑप्शन ठीक है। तरल पदार्थ किसे कहते हैं? तरल पदार्थ कहलाते हैं। तरल पदार्थ किस क्या होते हैं? क्या द्रव्यवाचक होते हैं? तो yes, option second is correct. Next है, व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द इनमें से कौन सा है? तो व्यक्तिवाचक हमें इसमें से छांट करके बताना है। तो व्यक्तिवाचक एक पर्टिकुलर चीज़ को बताता है, जैसे कि हिमालय, मिठास हो गया, बचपन हो गया, छात्र हो गया, पर्टिकुलर थोड़ा ना है, पर्टिकुलर कि भाई ये हिमालय है, एक ही चीज़ है, हिमालय के पर्वत श्रृंखला। फोर वाला सही है। लड़का शब्द से बना भाववाचक संज्ञा कौन सा शब्द है? तो लड़का से भाववाचक जो बना है वो क्या है? लड़का से बनता है लड़के। सेकंड नहीं नहीं, लड़का से जो भाव है, भाव तो लड़कपन है ना, कि भाई लड़कपन यानी कि बचपन, बचपन का भाव आता है, तो थर्ड वाला इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो हमने संज्ञा के बारे में देखा, जाना, और कुछ हमने इसके MCQs भी देख लिए। अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। और इसके आगे हम लोग और भी संज्ञा के लेकर के आएंगे वीडियोस जो और डिटेल में हम देखेंगे। Thank you.